गुप्त नवरात्रि अर्थात नवरात्रि के दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा और जाने पूजन विधि और कथा, यानी पूजा कैसे करें और उसकी विधि क्या है, कथा क्या है। कठोर साधना और ब्रह्मा में लीन रहने के कारण भी इनको ब्रह्मचारिणी कहा गया है। विद्यार्थियों के लिए और तपस्वियों के लिए उनकी पूजा बहुत ही शुभ फलदायी है। चैत्र या वासंतिक नवरात्र और आश्विन या शारदीय नवरात्रों के अतिरिक्त दो और भी नवरात्र हैं, इनमें विशेष कामनाओं की सिद्धि की जाती है। गुप्त नवरात्रि में दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा की जाती है। माँ ब्रह्मचारिणी इनको ज्ञान, तपस्या और वैराग्य की देवी माना जाता है। कठोर साधना और ब्रह्मा में लीन रहने के कारण भी इनको ब्रह्मचारिणी कहा गया है। विद्यार्थियों के लिए और तपस्वियों तपस्वियों के लिए इनकी पूजा बहुत ही शुभ फलदायी होती है। जिनका स्वाधिष्ठान चक्र कमजोर हो, उनके लिए भी माँ ब्रह्मचारिणी की उपासना अत्यंत अनुकूल होती है। क्या है माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा विधि? माँ ब्रह्मचारिणी की उपासना के लिए माँ ब्रह्मचारिणी की उपासना के समय पीले अथवा सफ़ेद वस्त्र धारण करें। माँ को सफ़ेद वस्तुएं अर्पित करें, जैसे मिश्री, शक्कर या पंचामृत। ज्ञान और वैराग्य का कोई भी मंत्र जापा जा सकता है। वैसे माँ ब्रह्मचारिणी के लिए ओम एम नमः का जाप करें। जलीय आहार और फलाहार पर विशेष ध्यान देना चाहिए। माँ ब्रह्मचारिणी की कथा निम्न प्रकार है। पूर्व जन्म में इस देवी ने हिमालय के घर पुत्री रूप में जन्म लिया था और नारद जी के उपदेश से भगवान शंकर को पति रूप में प्राप्त करने के लिए घोर तपस्या की थी। इस कठिन तपस्या के कारण इन्हें तपश्चरणी अर्थात ब्रह्मचारिणी नाम से जाना गया। एक हजार वर्ष तक इन्होंने केवल फल फूल खाकर बिताए और सौ वर्षों तक केवल जमीन पर रहकर शाक पर निर्वाह किया। कुछ दिनों तक कठिन उपवास रखे और खुले आकाश के नीचे वर्षा और धूप के घोर कष्ट सहे। तीन हजार वर्षों तक टूटे हुए बिल्व पत्र खाए और भगवान शंकर की आराधना करती रही। इसके बाद तो उन्होंने सूखे बिल्व पत्र खाना भी छोड़ दिए। कई हजार वर्षों तक निर्जल और निराहार रहकर तपस्या करती रही। पत्तों को खाना छोड़ देने के कारण ही इनका नाम अर्पणा नाम पड़ गया। कठिन तपस्या के कारण देवी का शरीर एकदम क्षीण हो गया। देवता, ऋषि, सिद्धगण, मुनि सभी ने ब्रह्मचारिणी की तपस्या को अभूतपूर्व पुण्यकृत्य बताया, सराहना की और कहा, हे देवी, आज तक किसी ने इस तरह की कठोर तपस्या नहीं की। यह आप ही से संभव थी। आपकी मनोकामना परिपूर्ण होगी और भगवान चंद्रमौली शिव जी तुम्हें पति रूप में प्राप्त करेंगे। अब तपस्या छोड़कर घर लौट जाओ। जल्द ही आपको आपके पिता आपको लेने आ रहे हैं। माँ की कथा का सार यह है कि जीवन के कठिन संघर्षों में भी मन विचलित नहीं होना चाहिए। माँ ब्रह्मचारिणी देवी की कृपा से सर्व सिद्धि प्राप्त होती है। दोस्तों, यह कहानी आपको कैसी लगी? कहानी को लाइक करें, शेयर करें कि आपको ऐसी वीडियो मिलती रहे। अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे।